भोजपुरी फिल्मों का अपना अलग ही क्रेज है। खेसारी, निरहुआ, आम्रपाली जैसे भोजपुरी सितारों के फैंस इनकी फिल्मों का बेसब्री से इंतजार करते हैं और इनकी फिल्में भी खूब कमाई करती हैं। आज हम आपको Bhojpuri Cinema की कुछ ऐसी फिल्मों के बारे में बताएंगे जिन फिल्मों को दर्शकों ने खूब पसंद किया और इन फिल्मों ने खूब नोट भी गिने। तो भोजपुरी फिल्मों की बात हो रही है तो मनोज तिवारी को कैसे भूला जा सकता है। साल 2004 में आई फिल्म ससुरा बड़ा पैसा वाला Bhojpuri Cinema की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी। आपको बता दें कि इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 35 करोड़ रुपए की कमाई की थी और इतिहास बना दिया था। मनोज तिवारी इस फिल्म से रातों रात सुपरस्टार बन गए थे। इस फिल्म में लीड रोल में मनोज तिवारी के साथ रानी चैटर्जी नजर आई थी। इन दोनों ही स्टार्स की ये पहली फिल्म थी जिसके बाद भोजपुरी इंडस्ट्री का रुख ही बदल गया। भोजपुरी इंडस्ट्री की ये फिल्म ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक है। अब बात करते हैं पवन सिंह, दिनेश लाल यादव निरहुआ और पाखी हेगड़े अभिनीत फिल्म प्रतिज्ञा की, जो 2008 में रिलीज हुई थी। दूसरे प्रमुख कलाकारों की बात करें तो इस फिल्म में उनके अलावा प्रमुखता में सोनाली जोशी, मोनालिसा, पंकज केसरी, अवधेश मिश्रा, मनोज टाइगर, प्रकाश जैस और आनंद मोहन शामिल थे। इस फिल्म ने करीब 27 करोड़ रुपए की कमाई की थी। Bhojpuri Cinema में प्रतिज्ञा दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है। प्रतिज्ञा 2 में पवन सिंह और खेसारी लाल यादव के साथ खुद अनिल सम्राट मुख्य भूमिका में थे। प्रतिज्ञा 3 में वहीं पवन सिंह और खेसारी लाल यादव के साथ निरहुआ भी नजर आए थे। तीसरी फिल्म जिसने सबसे ज्यादा कमाई की है वो है 2006 में आई फिल्म गंगा। बॉलीवुड के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन और भोजपुरी के अमिताभ बच्चन कहे जाने वाले सुपरस्टार रवि किशन, मनोज तिवारी और नगमा अभिनीत फिल्म गंगा भोजपुरी की तीसरी सबसे बड़ी कमाई करने वाली फिल्म है। भोजपुरी ने भोजपुरी बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने करीब 21 करोड़ रुपए जो हैं वो इकट्ठा किए। इस लिस्ट में आखिरी फिल्म है ईद पर, ईद 2018 में रिलीज हुई भोजपुरी फिल्म बॉर्डर, जिसने कुल 19 करोड़ रुपए कमाए। ये अब तक की चौथी सबसे बड़ी कमाई करने वाली फिल्म है। ये फिल्म मल्टी स्टारर फिल्म है और इसमें दिनेश लाल यादव और आम्रपाली दुबे प्रमुख भूमिकाओं में है। तो ये थी वो बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाने वाली भोजपुरी फिल्में जिन्होंने सबसे ज्यादा कमाई की है और रिकॉर्ड भी बनाया है। आपने अभी तक अगर इन फिल्मों को नहीं देखा है तो जरूर देखें और हमें कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपकी फेवरेट फिल्म कौन है। ये थी साक्षी राय की रिपोर्ट। मैं हूं मानसी और आप देख रहे थे Bihar Tak.